हेलो लर्नर्स वेलकम चुमाइनी वीडियो तो आज हम एक मैजिकल फॉर्मला के बारे में बात करेंगे और समझेंगे कि इस मैजिकल फॉर्मला को यूज करके हम अपनी लाइफ में तुरंथ अभी की अभी कैसे वरी सिच्वेशन को ओवरकम कर सकते हैं तो आज की वीडियो होने वाली ये बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग, बहुत ज़्यादा नॉलिजबल और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हमेशा की तरह तो वीडियो को एंच तक देखना ना बूलें तो I was being blackmailed येस मेरे को blackmailed किया जाता है और मेरे को believe ही नहीं होता कि outside the movies कभी possible भी हो सकता है और मुझे लगता था कि सिर्फ ये movies में होता है तो I was actually being blackmailed तो ये student author को ये बात बताता है कि मेरे को blackmail किया जाता है तो story को जिस तरीके से होती है कि ये जो student होता है इसकी ये head होता है एक oil company का जहां पर certain drivers और certain trucks होते हैं तो उस time पर war regulations बहुत strict force में थी और इनको बोल दिया गया था drivers को कि तुम जो अपने customers है उनको limited amount of oil ही supply कर सकते हो तो होता क्या है कि इनके कुछ drivers इस oil company के जिसका वो student head था उसके कुछ drivers जो उनके regular customers थे उनको तो short supply में oil supply करते थे और जो उनकी खुद के customers थे जो drivers जो कुछ drivers थे उनके जो खुद के customers थे तो वो जो remaining या फिर जो surplus oil था वो उनको जाके supply करते थे तो इस student को ये बात कैसे पता चली कि एक दिन एक आदमी आया जो कि ये claim कर रहा था कि मैं government agent हूँ और मैं government officer हूँ और मेरे पास documentary proof है ये बताने के लिए कि जो तुम्हारे कुछ drivers है वो क्या हरकते कर रहे हैं और वो कैसे अपने खुद के customers को surplus oil बेच रहे हैं तो वो उस student से demand करता है हुश्मनी मतलब कि रिश्वद कि तू मेरे को अगर 5000 डॉलर नहीं देगा तो मैं ये documentary proof कोट में लेके जाओं मा अब वो student बहुत ज़्यादा चिंता में आ जाता है और वो ये सोचता है कि अगर by chance मैंने इसे 5000 डॉलर जो ये रिश्वद मांग रहा हू और मैं अपने business के लिए बहुत proud हूँ because 24 साल पहले मेरे पापा ने शुरू गिया था और वो उसकी reputation खराब नहीं होने देना चाहता था तो इसकी विजाए से वो तीन दिन तक ना तो सो पाया ना वो खा पाया वो सिफ चिंता मेरा और वो परिशान होता रहा और वो अपना एक दिन की student डेल कारनेगी की course में क्लास में आता है और महां पर इसे booklet दी जाती जिस पर लिखा होता है how to stop burying अब उस booklet में जो एक formula होता है three step formula जो मैं आज इस वीडियो में आपको बताना चाहरा हूँ जो आप अपनी life में भी apply कर सकते हो तो पहला step होता है what's the worst that could happen अपने हो जाएगा all that can happen is कि मेरा business जो है वो रून हो जाएगा मैं जेल लेकिन इसको एक बात भी बताते कि मैं personally मुझे डरने की कोई ज़ोरत नहीं ना मैं जेल में जाने वाला हो ना मैं मरने वाला हो तो यह पहले accept करता कि what's the worst that could happen और इसे पता लगता है कि मेरा जो business हो रून हो ज जॉब ढूननी पड़ेगी पर वो कोई बुरा option नहीं था क्योंकि मुझे oil के बार में बहुत कुछ पता था तो मुझे easily job में मिल जाएगी तो it's not a bad option for me ठीक है business रून होगे अमने को job ढूननी मिलेगी पड़ेगी अब मेरे को job मिल जाएगी क्योंकि मुझे oil के बार में ब बात बता दू तो मैं भी ऐसा हो सकता है कि उसको ऐसा solution मिल जाए जो मुझे भी ना मिल पा रहा हो तो यह सोचता है कि यार यह ट्राय करते हैं तो यह अपने lawyer के पास जाता है अगले सुबह और इसका lawyer जाके बोलता है कि अपने attorney के पास जाओ district attorney के पास और इसको सारी situation बता तो इसे यह पता लगता है कि यह रैकेट जो blackmail racket यह बहुत टाइम से चल रहा था और यह बदमाश को police की तलाश थी और finally जब इसको पता लगता है कि police को इसकी तलाश है इसको इतना relaxed फील होता है इसको इतनी चैन की रहत आती है कि एक दम relaxed हो जाता है और वहाँ पे इसकी चिंता है वो सारी मुक्ट दो जाती है क्योंकि इसे अब डरने की कोई जरूरती नहीं है क्योंकि आप पुलिस को इसकी तलाश थी इसने बता दिया अब पुलिस उसे पकड़ लीगी तो इसे डरने की आप कोई जरूरती नहीं है लेकिन अगर इस चिंता करता रहता यह अगर आप इस चीज को कैसे अप्लाय कर सकते हैं यह आपको धंकी देते हैं कि मैं तिरको ब्रेक अप कर दूंगा तो आप यह magical formula apply कर सकते आप अपने आप से पूछ सकते हो कि बुरा सा बुरा क्या हो जागा अगर ये मुझसे break up कर ले तो कि ये हो जाएगा कि आपको अकेला रहना पड़ेगा इसके बिना जो कि आपके लिए मुश्किल होगा that's true second आप mentally accept करो कि ठीक है मुझे इसके बिना रहना पड़ेगा तो ठीक है मैं रहूंगा ये रहूंगी तीसरा इंप्रूव करने की कोशिश करो उस पे पूछो अपने आपसे कि मैं अपने अंदर क्या changes ला सकते हो अपने behavior में जिसकी वैसे मेरे को blackmail या threaten करे ना या मिरको दंकी दे ही ना जिससे कि मेरे मेरे को डरने की जरुती ना पड़े कि मेरे को छोड़के चल जाएगा चोड़की चले जाएगी ठीक है ना एक और situation अगर मैं आपको बता हूं let's suppose आपको डॉक्टर ने बोलगे कि आपके सिर्फ दो हफते हैं जिन्दगी जीने के लिए और दो हफते बाद आपका जो case है इंक्योरेबल है और आप बच नी सकते अब क्या करोगे आप जातर लोग चिंता में आ जाएंगे परिशान हो जाएंगे दिमाग खराब जाएगा कि दो हक्ते हैं क्या करें वह accept नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर आप यह magical formula apply करोगे तो क्या होगा पहला what's the worst that could happen in the case that second आप उसको accept करो कि ठीक है देथा है आप कोई option नहीं है डॉक्टर ने कहा दिया इंक्योरेबल कैसा तो मर नहीं है और तीसरे में आप इंब्रूव कर सकते हो वर्स्ट पर कैसे आप अपनी लाइफ के जो बचे वे दो हफते हैं उनको fully enjoy कर सकते हो और आप अपनी लाइफ को दो ह सब्सक्राइब लोग गुस्ता हो जाएंगे मेरे घर पर आकर आगा लगा देंगे बट एक्चुली मैं ऐसा कभी कुछ नहीं होने वाला दो वर्स्ट एट कुड हैपन तो यू इस दाट पीपल विल पोस्ट नेगिटिव कॉमेंट अबाउट यू दैट सिट आप ना तो कोई मौत होने वाली है पर जातर लोग अपने आपसे वस्ट पूछते ही नहीं है वस्ट को एक्सेप्ट नहीं कर पाते इसलिए वह चीज़ कर ही नहीं पाते अम मानलों आपको यूट्यू चैनल स्चार्ट करना है आपकी दिमाग में वेग इमैजिनिंग आ रही है कि यह ह हो जाएगा वह जाएगा लोग घुस्त हो जाएगे घर के बाहर आके आगा देंगे थपड मारेंगे रोड पर पकड़के मारेंगे तो आप अगर आपकी दिमाग में यह सारी सिचुएशन आएंगी इमैजिनिंग इमैजिनेशन आएंगी तो आपको काम कर रही नहीं आपको वेग इमैजिनिंग देतर आएगा और आप परेशान होते रहोगे और आप डिसिजन नहीं ले पाओगे तो यह आपको चीज समझनी होगी कि जब हम चिंता करते हैं तो हम अपनी अपनी खो देते कॉंसेंट्रेट की करने की तो एक बहुत ही अच्छा फिलोसिफर अगर आपको पीजाए तो आपको एकसेट करने का फायदा बता हुआ हो कि अपने वर्श्चा नहीं आपके पास अपने के लिए आपस कोस्ट होने के लिए तो कुछ है नहीं नाओ इस जाट आटमेंस के लिए हैं एव From सिर्फ पाने के लिए है, होने के लिए तो कुछ है ही नहीं, तो अगर आपको relationship में कोई धंकी देता है, blackmail करता है, या फिर आपको डर लगता है किसी चीज को करने से, या आपको लगता है कि यार लोग मेरे बारे में negative comments बताएंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप YouTube चैनल स्टार्ट करना चाते हो, तो आप अपने आपको ये magical formula अप्लाए करो, कि पूछो अपने आपसे बुरा से बुरा क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा बुरा से बुरा, उसको accept करो mentally, और उसे improve करने की कोशिश करो, तो आशा करता हूँ, आज जो मैंने आपको magical formula ये 3 step formula बताया है, ये आप अपनी life में use करोगे, अगर आपको इस formula से related या इस video से related कोई भी सवाल है, कोई भी आपका feedback है, तो आप मुझे please comment करके जरूर बताए, आपने मेरे को इतना कीमते समय दिये, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, bye bye.